तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को instant loan के बारे में तो अच्छे से पता ही होगा, जहां पे आपको जो loan का अमाउंट है वो थोड़ा सा कम देखने को मिलता है, लेकिन इस टाइप के loan पे जो है ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक होता है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इसी टाइप के loan को जो है जल्दी पाना चाहते हैं, जिसका सबसे बड़ा और एकमात्र कारण यही है जो कि है हाई अप्रूवल रेट्स। यहाँ पे इस टाइप के जो loan को जो भी apply करता है उसको जो loan है बहुत जल्दी मिल जाता है, लेकिन क्योंकि इतना ज़्यादा ट्रैफिक है इसके ऊपर तो लोग जो है इस loan को लेने के लिए इतने ज़्यादा इस कदर जो है पागल है कि वो जो है अलग अलग loan प्लेटफॉर्म्स को ट्राई करते हैं और वो सिक्योर प्लेटफॉर्म है या नहीं है इस बात की कोई गारंटी नहीं देता, क्योंकि वो एन बी एफ सी से या फिर एन बी एफ एस से रजिस्टर्ड है या नहीं है ये भी वो नहीं देखते हैं और अपने डाटा को वहाँ पे शेयर कर देते हैं, जो कि आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। अगर वो कम, अगर वो loan प्लेटफॉर्म अगर एकदम अच्छी और जेन्युइन नहीं निकली तो हो सकता है कि आपके डाटा का गलत यूज़ भी कर सकते हैं, जो कि आप लोग इससे अवेयर रहना चाहिए। और ऐसे कमाल के एक loan प्लेटफॉर्म के बारे में मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जो कि instant loan से रिलेटेड ही है, जहाँ पे आपको instant loan मिल सकता है अबाउट फाइव थाउजेंड से या फिर फाइव थाउजेंड तक या फिर फाइव थाउजेंड से नीचे four thousand five thousand rupees तक का। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि एक प्रॉपर तरीके से एक सिक्योर प्लेटफॉर्म है जिसकी हेल्प से आप लोग जो है इस loan को ले सकते हो। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आज की डेट में आप लोग कोई भी loan लो, चाहे वो पाँच हज़ार रुपये लो, पाँच हज़ार रुपये लो, पाँच हज़ार रुपये तक का लो या फिर पाँच लाख रुपये तक का, पचास लाख रुपये तक का भी लो, कोई भी loan लो, डिपेंड ये करता है कि आपका जो डाटा है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। उस डाटा के बेसिस पे जो है आप लोग ईजिली loan को apply कर पाओगे। तो यहाँ पे बताता हूँ, ये एक online loan प्लेटफॉर्म के तहत जो है आज की इस वीडियो बनाया जा रहा है, जहाँ पे आपको पूरी वीडियो जो है पूरा ऑनलाइन प्रोसेस के तहत बनाया जाएगा। इस loan को लेने के लिए, instant loan को लेने के लिए आपको कहीं भी बाहर जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, सारा काम आपका घर बैठे होने वाला है आपके इस फ़ोन के ज़रिए से, जिस फ़ोन से आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो। पर कुछ चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सबसे पहले आती है बात यहाँ पे आइडेंटिटी वेरिफिकेशन की। कोई भी loan प्लेटफॉर्म से loan ले लो, कहीं से भी loan ले लो, वहाँ पे आपके आइडेंटिटी वेरिफिकेशन तो मस्ट है ही है, इसके बिना तो आप लोग आगे बढ़ ही नहीं सकते हो। तो आपके पास आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के तौर पर ई के वाई सी वेरिफिकेशन यानी कि आपके पास पैन कार्ड, दूसरा आधार कार्ड होना ही चाहिए। इसके अलावा अगर दूसरे हम लोग यहाँ पे चीज़ों की बात करते हैं तो वो है आपके बैंक अकाउंट की डिटेल्स, जिसमें आपको अपना loan अमाउंट रिसीव करना है, उसके पास आपके, आपके उसके रिलेटेड आपके पास पूरे डिटेल्स होनी चाहिए, क्योंकि जाहिर सी बात है तभी तो आप loan अमाउंट रिसीव कर पाओगे ना। और सबसे इंपॉर्टेंट, वीडियो को शुरुआत से लेकर एंड तक देखना है। इस वीडियो में बताए जाएंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्टेप्स, क्योंकि जिन अगर आप लोगों ने आगे बढ़ते हुए इन सारे इंपॉर्टेंट स्टेप्स को वैसे ही फॉलो किया है जो जो हम लोग आपको बताएंगे, तो आप लोगों का डेफिनेटली 90 टू 100% काम वही खत्म है, क्योंकि लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेंगे और वही apply के जो ऑप्शंस को समझेंगे तो ईजिली loan apply हो जाएगा, तो दिक्कत वाली बात ही क्या है। साथ ही मैं वीडियो को कहीं भी स्किप ना करते हुए वीडियो को पूरा एंड तक देखते हुए वीडियो को लाइक करना है। जब आप लोग फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हो तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि जब आप लोग इस वीडियो को लाइक करोगे तो हमें पता चलेगा कि आपको हमारी ज़रूर वीडियो पसंद आई है, तभी आप लोगों ने हमारी इस वीडियो को लाइक किया है। साथ ही में इस वीडियो को शेयर करना है सभी दोस्तों के बीच में, जो भी आपके फ्रेंड्स ग्रुप है या फिर फ्रेंड सर्कल है, आप उन सभी के साथ में इस वीडियो को शेयर कर सकते हो। WhatsApp, Facebook, Instagram, social media, हर किसी एक प्लेटफॉर्म पे पहुंचा दो, क्योंकि जब आप लोग इस वीडियो को शेयर करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचेगी, उनकी भी मदद हो पाएगी और आप लोगों को भी अच्छा लगेगा कि आप लोगों को जब ऐसे वीडियोस शेयर करोगे। और हमें हम तो वीडियोस क्रिएट कर ही रहे हैं आप लोगों के लिए। साथ ही में सब्सक्राइब बटन है, इस पर आपको टैप करना है और हमारे इस चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब करने का सबसे बड़ा और मीनिंग ये है कि जब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो आपको रोजाना बेसिस पर हमारी वीडियोस देखने को मिलेगी, और क्योंकि रोजाना बेसिस पर आपको हमारी वीडियोस देखने को मिलेगी तो इससे आप लोगों की जो loan रिलेटेड प्रॉब्लम्स है वो तो खत्म होगी होगी, आप दूसरों को भी नॉलेज दे पाओगे अबाउट the loans के बारे में। साथ ही में जो ये कॉमेंट बॉक्स है यहाँ पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम लिखना है, किस जगह से आप लोग वीडियो देख रहे हो, और साथ ही आपके loan लेने का मेन रीजन क्या है।
ये भी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना है। तो ये तो रही कुछ बेसिक सी चीज़ें जो कि आप लोगों को डेफिनेटली फॉलो करनी होगी। तो दोस्तों अब हम शुरू करते हैं हमारा मेन वीडियो और जानते हैं कि आप लोग किस तरीके से इंस्टेंट cash loan ले सकते हो। तो बता दूं, ये है हमारी वीडियो जो कि फिलहाल आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हो। वीडियो के जस्ट नीचे ये होता है टाइटल। सो ये जो टाइटल है, सबसे पहले आप लोगों ने इस टाइटल पे ही क्लिक करना है। जैसे ही टाइटल पे क्लिक करोगे आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलते ही थोड़ा सा ऊपर बढ़ना है, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ये वेबसाइट लिंक जो कि मैंने अंडरलाइन की है। तो ये जो वेबसाइट लिंक है, सबसे पहले आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट लिंक पर क्लिक करोगे, लिंक आपकी ऑटोमेटिक गूगल के सर्च ब्राउजर से कनेक्ट हो जाएगी और आपके सामने आ जाएगा गूगल का सर्च रिजल्ट। तो ये जो गूगल का सर्च रिजल्ट है ये तभी आएगा जब डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे जाके आप लोग क्लिक करोगे, लिंक से रिडायरेक्ट होगे और तभी आपके सामने जो है ये चीज़ शो करेगी। जहां पे आपको देखने को मिल रही होगी एक टॉप पे फर्स्ट वेबसाइट जिसका नाम है Loanpaao डॉट इन करके, जिसको मैंने अभी फिलहाल अंडरलाइन भी किया है, आप लोग देख सकते हो। तो ये जो वेबसाइट है आपको इसी वेबसाइट पे क्लिक करना होगा और जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट पे क्लिक करोगे सीधा पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट पे। एंड वहां पहुंचने के साथ फिर मैं आपको बताऊंगा कि लोन को कैसे आपको apply करना होगा। और एक और चीज़ जो कि आपको पता नहीं है तो मैं बता देता हूँ, Loanpaao डॉट इन एक ऑफिशियल फाइनेंशियल ब्लॉग वेबसाइट है जहाँ पे आपको दुनिया भर की जितनी भी लोन कंपनीज है वहाँ से आप लोग जो लोन है वो किस प्रकार से apply कर सकते हो उसके बारे में आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिल जाती है विद बेस्ट मेथड्स के साथ में। और जब आप लोग इस वेबसाइट पे विजिट कर जाओगे तो आपका पहला स्टेप भी पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं सेकंड स्टेप की ओर। तो मैं बता दूं, आप लोगों के फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर है जिसको आप लोग डेली बेसिस पे यूज़ करते होगे। जैसे मैं अपनी बात करूँ तो मेरे फ़ोन में फिलहाल क्रोम है, गूगल है, जिसको मैं डेली बेसिस पे यूज़ करता हूँ। आप अपने फ़ोन के जिस किसी भी ब्राउजर को यूज़ करते हो आप उसका ब्राउजर का यूज़ कर सकते हो। सिंपली आप लोगों ने अपने फ़ोन का ब्राउजर ओपन करना है। जैसे ही ब्राउजर ओपन करोगे गूगल का सर्च इंटरफेस खुल जाएगा, जहां पे जो गूगल का सर्च बार है आपको सिंपली इस पर टैप करना है। और टैप करने के साथ ही मैं यहाँ पे आपको जो वर्ड बता रहा हूँ इस वर्ड को आके सिंपली सर्च करना है आप लोगों ने, जो कि है Loanpaao dot in. Loanpaao dot in आपको सिंपली सर्च करना होगा, जहां पे आपके सामने कुछ ऐसा रिजल्ट आ जाएगा। और ये रिजल्ट पाने के लिए सबसे पहले वेबसाइट पे जो है आपको अपने जाना है गूगल सर्च ब्राउजर पे और यहाँ पे ये चीज़ एग्जैक्ट सर्च करना है जैसे मैंने सर्च किया हुआ है। इस वर्ड को लिखने में किसी भी टाइप की मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, आप लोगों ने ये बात ध्यान रखनी है। इसको आपको एग्जैक्ट वैसे लिखना है जैसे मैंने लिखा हुआ है। लिखने के साथ ही आपको सर्च कर देना है, जहाँ पे गूगल का सर्च रिजल्ट देखने को मिल जाएगा और ये देखने को मिलेगा आपको फर्स्ट वेबसाइट जो कि मैंने फिलहाल अंडरलाइन कर दी है। तो ये जो आपको वेबसाइट देखने को मिल रही है Loanpaao डॉट इन, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे सीधा पहुंचोगे सिंपली वेबसाइट के ऊपर Loanpaao डॉट इन के। और वहां पहुंचने के साथ ही कैसे आप लोग इंस्टेंट cash loan ले सकते हो अप टू फोर थाउजेंड या फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक का, तो उसके लिए आपको इस वेबसाइट पर कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग वेबसाइट पे क्लिक कर दोगे आपको थोड़ा सा वेट करना है, जहाँ पे हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी Loanpaao डॉट इन करके। जैसे ही वेबसाइट ओपन हो जाए, करना क्या है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में थ्री बार्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर करना है क्लिक। क्लिक करोगे काफी सारे यहाँ पे आपको अलग अलग लोन के ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जिनमें से सिंपली आपको जो है एक app loan का सेक्शन मिलेगा, इस पर टैप करना है आप लोगों ने। जैसे ही app loan के सेक्शन पर टैप करोगे तो एप्लीकेशन लोन से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल्स है आप लोगों के फ़ोन में वो सब खुल के आ जाएंगे और वेबसाइट में जो है वो खुल के आ जाएंगे आप लोगों के फ़ोन में, ये कहना चाहता हूँ। और फिर राइट साइड में आपको सर्च बार दिख रहा है, इस पर टैप करना है आप लोगों ने और यहाँ पे जाके आपको सिंपली सर्च करना है रैपिड रुपी, ठीक है। ये वर्ड ध्यान से देख लो आप लोगों ने, रैपिड रुपी डालना है।
और जैसे ही आप लोग रैपिड रूपी डाल के सर्च कर दोगे, एक आर्टिकल शो करेगा कि रैपिड रूपी लोन ऐप से loan kaise le और loan kaise apply करें। और आज हम इसी लोन ऐप के माध्यम से लोन लेने वाले हैं, loan apply भी करने वाले हैं। और यहाँ पे आपको एक एक स्टेप जानने के लिए आपको इस आर्टिकल पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लोग इस आर्टिकल पे क्लिक करोगे, आर्टिकल ओपन होगा, जानकारी आपको मिल जाएगी कि ये लोन ऐप क्या है, इस लोन ऐप से लोन कितना मिलता है, loan kaise apply करते हैं और डॉक्यूमेंटेशन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और जो भी आपके मन में जो सवाल आते हैं बेसिक से सवाल, वो सारे सवालों के जवाब मिलेंगे आपको इस पूरे आर्टिकल में। ध्यान से पढ़ना है इस पूरे आर्टिकल को। पढ़ने के बाद यहाँ पे ये मिलेगा आपको apply now का बटन, थोड़ा सा नीचे जाओगे तो मिल जाएगा, जहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे सीधा पहुंच जाओगे रैपिड रुपी ऐप के मेन होम पेज पे। वहां पहुंचने के साथ ही फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग इंस्टेंट cash loan apply कर सकते हो with Rapid Rupee loan app. तो इसके लिए आपको इस apply now के बटन पर कर देना है क्लिक। तो जैसे ही आप लोग apply now के बटन पे सिंपली क्लिक करते हो, आपके सामने रैपिड रुपी ऐप का मेन होम पेज खुल के आ जाएगा कुछ इस तरीके से, जहां पे आपको सबसे पहले आपको इंट्रो वगैरह देने के बाद, यानी इंट्रो वगैरह वो उसका होने के बाद मोबाइल नंबर डालना है और क्रिएट अकाउंट के बटन पे क्लिक करना है। ध्यान रहे मोबाइल नंबर आपका जो है आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। इसके बाद आपको टैप टैप करते हुए जब आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा रैपिड रुपी ऐप के अंदर, इसके बाद यहाँ पे आपको शो कर रहा होगा कि लोन अमाउंट हज़ार रुपये है। ये मेरा है फिलहाल, आपके कुछ और शो कर सकता है। और यहाँ पे जो लोन अमाउंट है पाँच सौ से लेकर चार हज़ार के बीच में आप लोग ले सकते हो, क्योंकि ये इंस्टेंट cash loan की कैटेगरी में आता है। तो ये इंस्टेंट personal loan में फिलहाल आपको पाँच हज़ार तक में ही लोन देगा, जहाँ पे आपको फिलहाल अभी चार हज़ार के लिए आप एलिजिबल हो सकते हो। ठीक है, यहाँ पे ईएमआई का कंडीशन बता दिया गया है और कितने दिन के लिए लोगे तो कितना आपका ईएमआई बढ़ेगा, तो इस हिसाब से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो। ठीक है, फिर नेक्स्ट बटन पे आपको टैप करना है। सपोज करो मैंने एक हज़ार चूज़ किया है, आप चाहो तो पूरा चार हज़ार भी कर सकते हो। एक हज़ार चूज़ करके मैंने आगे बढ़ा तो यहाँ पे मुझे सबसे पहले पर्सनल डिटेल्स देनी होगी, जहाँ पे मेरा पूरा नाम यहाँ पे देना पड़ेगा as per my PAN card, यानी कि as per your PAN card. ठीक है, पिन कोड देना है जो कि आप लोग फिलहाल जहाँ पे रहते हो। इसके अलावा जेंडर बताना है, सिटीजनशिप आप इंडिया के ही हो, जाहिर सी बात है, date of birth Aadhaar card से मैच करना चाहिए। और इसके अलावा बताना है कि आपको यहाँ पे जो आप शादीशुदा है कि नहीं और आपके पापा का नाम क्या है, जो कि आपके प्रॉपर डॉक्यूमेंट से भी मैच करने चाहिए। मदर्स नेम, एजुकेशन, पढ़े लिखो कितना हो, चूज your guarantor, यानी अपने मम्मी पापा किसी का भी नाम दे सकते हो, गारंटर नेम का मोबाइल नंबर और उसका नाम देकर नेक्स्ट बटन पे आपको सिंपली टैप करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है अपना लिविंग अरेंजमेंट बताना है कि आप लोगों का खुद का घर है, रेंट पे रहते हो, वो सारी चीज़ बताने के बाद आपको यहाँ पे जो है आधार, आप, आपको अपना एड्रेस डिटेल देना है एज पर आधार कार्ड, जो कि लिखा हुआ है साफ साफ, शहर और पिन कोड टिक मार्क करके कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस में सेम एड्रेस डाल सकते हो जो कि आपके आधार कार्ड से मैच करता है, और सिटी और पिन कोड डाल के सिंपली सबमिट के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद बात आती है प्रोफेशनल डिटेल की, आपके कामकाज की इन्फॉर्मेशन क्या है। कामकाज की इन्फॉर्मेशन में आप लोग जो है यहाँ पे बता सकते हो लोन लेने का मेन कारण क्या है, आपका प्रोफेशन क्या है, महीने की सैलरी कितनी है और सेलेक्ट डे अ मंथ बताना है यहाँ पे। इसके बाद पैन कार्ड नंबर बताना है, ट्वेल्व डिजिट का आधार कार्ड नंबर बताना है और सिंपली प्रोसेस के बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट की डिटेल्स डालनी होगी, जो कि फिलहाल मैंने यहाँ पे आपको नहीं दिखा रहा क्योंकि वो थोड़ी सी कॉन्फिडेंशियल होती है, और सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है और आपका लोन जो है रैपिड रुपी आपके थ्रू instant loan apply हो जाता है। और ये लोन आपके बैंक अकाउंट में तीन से चार घंटे के अंदर क्रेडिट कर दिया जाएगा। इन the cases of छः सात घंटे लग जाते हैं, वरना इतना नॉर्मल है। तो उम्मीद है इस वीडियो में समझ आएगी, जिसे पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी सवाल है नीचे कॉमेंट से पूछे, डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम के लिंक है वहाँ भी।